सरकारी नौकरी में कार्यरत कर्मचारी जो कि सातवें वेतन आयोग के तहत आते हैं, उनके लिए यह बेहद जरूरी खबर है। आज हम आपको बताएंगे कि केंद्रीय कर्मचारियों के वेतन में बदलाव को लेकर केंद्र सरकार क्या तैयारी कर रही है। नमस्कार, मैं हूं अनिमेश नाथ और आप देख रहे हैं Zee Hindustan डिजिटल। बात करते हैं केंद्रीय कर्मचारियों के सैलरी स्ट्रक्चर में होने वाले बदलाव के बारे में। सातवें वेतन आयोग का फायदा उठा रहे कर्मचारियों को सैलरी को लेकर केंद्र सरकार नया फार्मूला लाने की तैयारी कर रही है। इसे लेकर जुलाई 2016 में तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली ने भी संकेत दिया था। तब उन्होंने संसद में कहा था कि कर्मचारियों को वेतन आयोग से हटकर सोचना चाहिए। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अब केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी बढ़ोतरी को लेकर नया वेतन आयोग नहीं आएगा। सरकार की तैयारी है कि कर्मचारियों के वेतन में बढ़ोतरी उनके प्रदर्शन के आधार पर की जाए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सरकार केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन धारकों के लिए एक ऐसा फार्मूला तैयार कर रही है जिसमें 50% से ज़्यादा महंगाई भत्ता होने पर सैलरी में खुद ब खुद इजाफा हो जाए। इसे ऑटोमेटिक पे रिवीजन सिस्टम नाम दिया जा सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार वर्तमान में महंगाई दर जिस तरह से बढ़ रही है, उसे लेकर कर्मचारियों का भी मानना है कि 2016 से चली आ रही यह व्यवस्था उनका खर्च निकलना मुश्किल है, लेकिन अभी उन्हें इस चीज़ का बेसब्री से इंतजार है कि सरकार इस मुद्दे पर क्या फैसला लेती है। कर्मचारियों के मन में एक सवाल यह भी है कि इस साल सरकार केंद्रीय कर्मचारियों का फिटमेंट फैक्टर बढ़ाएगी या नहीं। तो हम आपको बता दें, इसे लेकर मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इस साल केंद्रीय कर्मचारियों के फिटमेंट फैक्टर में सरकार कोई भी बढ़ोतरी नहीं करने जा रही है। कोरोना महामारी के बाद से देश में उपजी परिस्थितियों के चलते अभी इसे लागू करना कठिन है। हालांकि फिटमेंट फैक्टर को लेकर कई रिपोर्ट्स में यह दावा जरूर किया गया है कि सैलरी में इजाफे को लेकर नया फॉर्मूला आने के बाद फिटमेंट फैक्टर पर कोई फैसला हो सकता है। नया फार्मूला कैसा होगा, इसे लेकर तस्वीर अभी पूरी तरह साफ नहीं है। जब सरकार इसे लेकर कोई ऐलान करेगी तभी यह क्लियर हो सकता है। लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि सरकार की मंशा है कि नया फॉर्मूला इस तरह हो जिससे कर्मचारियों की सैलरी समय समय पर बढ़ती रहे। इसी तरह की जरूरी खबरों के साथ हम जुड़े रहेंगे आपके साथ। तब तक देखते रहिए Zee Hindustan डिजिटल।